Hello everyone, welcome to my channel. मैं ज़ोया, अस्सलाम वालेकुम। तो आज है भाई हमारा दूसरा दिन, यानी कि पंद्रह जनवरी। तो आज हम लोग आए हैं ऐसी जगह पे, मैं आपको भी लेकर आई हूँ जहाँ पर बहुत ही कम पैसों में हम ताजमहल का बहुत ही करीबी से हम उसका व्यू का इंजॉय करेंगे। तो हम लोग जा रहे हैं, ये क्या आवाज़ थी, हम लोग जा रहे हैं Mehtab Bagh, है ना?
हम्म हम्म।
Mehtab Bagh है ये, बेसिकली जो बाग है इसके garden है, उसमें बैठकर सामने की तरफ व्यू दिखता है ताजमहल का।
garden है, garden के पास है। ये भयानक सी आवाज तो बता दे किसकी है।
ये आवाज मेरे हस्बैंड की है, कहाँ गया कैमरा, ये रहा, इनकी आवाज है ये, ये आवाज बैठ गई इनकी।
रुक जा। बैठ गई आवाज। क्यों?
तो हम लोग,
तूने तूने कोल्ड ड्रिंक बहुत पिलाई थी इसलिए बैठ गई।
मैंने पिलाई थी कोल्ड ड्रिंक।
हाँ, आइसक्रीम खिला दी, कोल्ड ड्रिंक पिला दी।
तो गाइज आज हम लोगों ने चेकआउट वगैरह कर लिया है, अभी बस जस्ट हम लोग जा रहे हैं। मेरी जो फ्रेंड है उनकी सासू माँ को जाना था Mehtab Bagh garden में, अपनी पोती को, अ, गले से लगाकर एक फोटो क्लिक करवानी थी, क्योंकि वहां से ताजमहल का व्यू बहुत अच्छा आता है।
ताजमहल देख,
जैसे हम वहां से जो जाते हैं, मैं बोल लूं <laughs> तो बोला जा नहीं रहा।
यमुना रिवर भी दिखती है। मैं भी बोलूंगा,
वहां से एक्चुअली ये है कि, अ, यमुना रिवर जो है उसका बस एक हल्का सा बॉर्डर का वो लगा हुआ है, बस सामने से दिखता है।
बोला जा रहा है।
आप टिकट लेके जाओगे,
शायद रेस्टोरेंट भी है,
तुम बोलो, नहीं तू बोल ले, बोल तू बोल,
शायद garden भी है वहां पे। चाय पीते पीते आप व्यू एंजॉय कर सकते हो।
नहीं समझ में आया मैं बताती हूँ। शायद garden भी है, व्यू रेस्टोरेंट, हाँ शायद garden भी है, वाह जी वाह, शायद रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट है, मुझे भी पता है रेस्टोरेंट है I think.
garden नहीं, सॉरी रेस्टोरेंट। garden तो है।
तो वहां पे बैठे बैठे चाय पी के और, अ, बैठे बैठे चाय पियेंगे ना, नहीं हाँ चाय पी के और व्यू का एंजॉय करना है, that's it, बस और कुछ नहीं।
हाँ बैठेंगे।
बाकी मैं आपको वहां पे जाके समझाऊंगी, ये तो मुझे कुछ समझाने देंगे नहीं। Bye bye. तो बेसिकली हम लोग जा रहे रास्ते में, यहाँ हमें को मिलेगी यमुना नदी। यमुना नदी जो है ये ताजमहल के बैक साइड पर जो है ये है तीन सौ मीटर, तीन सौ गुना और नौ सौ अस्सी फीट की है ये, अ, यमुना नदी। बहुत ही बड़ी यमुना नदी है ये। ये बिल्कुल आगरा जो ताजमहल है, ताजमहल के बिल्कुल बैक साइड पर है ये यमुना नदी। इसी के पास में ही है एक garden, जिस garden में हम लोग जा रहे हैं उसका नाम मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाली हूँ। तो बहुत ही बड़ा ये पुल है, यहाँ पर ये बाय रोड के लिए है और साइड में इसके दूसरी तरफ जो है वो रेलवे क्रॉसिंग का है, रेलवे का है सॉरी। और यहाँ अब हम पहुँच चुके हैं Mehtab Bagh, इसका नाम Mehtab Bagh है, मेहताब garden. ये बिल्कुल ताजमहल के बैक साइड पर है, आपको दिख-, दिखेगा भी अगर आप ताजमहल जाते हैं तो आपको बैक साइड पे दिखता है यमुना नदी, उसके बा-, पीछे दिखता है garden टाइप का। तो यहाँ पर है थोड़ा कंस्ट्रक्शन का भी काम चल रहा है, थोड़ा बी केयरफुली अगर आप आते हैं, शायद जब तक आप आए तब तक ये काम पूरा हो चुके हो चुका हो। तो ये जो पूरा garden है पूरे पच्चीस एकड़ में है और इसको बनाया गया था सिक्सटीन फिफ्टी टू पे बनाया गया था इस garden को।
तो ये बहुत ही खूबसूरत सा लगा मुझे ये Mehtab Bagh. यहाँ के कुछ ऐतिहासिक बातें भी हैं कि कहा जाता है कि जब इसको बनाया गया था, जब ताजमहल के सामने शाहजहाँ ने सोचा कि एक सफ़ेद संगमरमर का है तो एक काला संगमरमर का भी होना चाहिए ताजमहल, तो उसके कंपैरिजन में उसके लिए उन लोगों ने ये बनाया था कि यहाँ पर garden होगा ताकि शाहजहाँ रात के टाइम इसका आनंद ले सके, चांदनी की तरह ये हो। यहाँ पे फुवारे लगे गए, 25 से 30 फुवारे लगे गए। यहाँ पे काफ़ी सारी नर्सरीज हुई, फूलों की बगिया बनी यहाँ पर, लेकिन सब तहस नहस हो गया जब बाढ़ें आने लग गई, जब कोई ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया तो ये बिल्कुल जंगल बन गया था, रेत के टीले की तरह हो गया था। तो शाहजहाँ जब इसको बनाने लगा था उस टाइम पे 1530 के करीब जो है ये शाहजहाँ ने बनाने को सोचा था काला ताजमहल, क्योंकि शाहजहाँ चाहता था कि सफ़ेद संगमरमर का जो ताजमहल बनाया है मुमताज़ के लिए, सेम वैसा ही एक काले पत्थर का भी काला ताजमहल होना चाहिए। तो ताजमहल बनाने के इसीलिए काला ताजमहल बनाने के लिए शाहजहाँ ने यमुना नदी के बैक साइड पे, यानी कि ताजमहल की बैक साइड पे, अगर वो फ्रंट से देखेगा तो उसको फ्रंट से दिखने को मिलता ताजमहल, काला ताजमहल देखने को मिलता। तो आगे मैं आपको लेके जा रही हूँ वो जगह जहाँ पर काला ताजमहल बनने वाला था, जो कि वो नहीं बन पाया किसी कारण से, वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो ये वो जगह है जहाँ शाहजहाँ चाहता था काला ताजमहल बने, जो कि वो नहीं बन पाया, क्योंकि शाहजहाँ चाहता था कि वैसे ही एक मकबरा वो इसी काले ताजमहल में बनाना चाहता था, जो कि उसने वाइट ताजमहल में बनाया था मुमताज़ की याद में। लेकिन जैसे कि वो नहीं बना पाया क्योंकि जो उसका बेटा था औरंगज़ेब, उसे ये नागवारा था। उसने क्या करा, शाहजहाँ को उसने आगरा के किले में नज़र बंद कर दिया था और 1966 में ताज शाहजहाँ की मृत्यु भी हो चुकी थी। तो औरंगज़ेब ने उनके शव को उनकी पत्नी के साथ में वाइट ताजमहल में ही उनका मकबरा बना दिया और काला ताजमहल का सपना अधूरा ही रह गया। तो सिर्फ सिर्फ खाली ये जो है सफ़ेद ताजमहल जो है इसी की खूबसूरती देखने को मिलती है। काला ताजमहल हमेशा के लिए दफन हो चुका रेत के अंदर। तो इस तरीके का व्यू हम लोगों को भी दिखने को मिलता कि सामने काला ताजमहल होता और उसके सामने सफ़ेद ताजमहल होता, तो कितना खूबसूरत ये नज़ारा होता देखने के लिए। अब हम लोग जा रहे हैं अपनी खूबसूरती ताजमहल की जो है उसका व्यू का मज़ा लेने के लिए, आनंद लेने के लिए। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग थी ये स्टोरी इनकी, काफ़ी मज़ेदार लगा मुझे जब हम लोग गए वहाँ पे पता चला, इतना ही मुझे पता चला। अगर आप लोगों को भी कुछ ज़्यादा पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
तो हम लोगों को यहाँ पे जैसे बताया गया था कि रेस्टोरेंट है, खाने का सामान है, ऐसा कुछ भी नहीं है, आप अपने साथ में कैरी करें। पानी की बॉटल के लिए ज़रूर बाहर मिल जाएगा, लेकिन खाने का रेस्टोरेंट वगैरह कुछ नहीं है। यहाँ सिर्फ आप अपना एक पिकनिक स्पॉट के लिए आप आ सकते हैं। जैसे अगर आप ताजमहल देखने आ रहे हैं आगरा में और थोड़ा टाइम बचे तो यहाँ पर आप आएँ, आप अपना वीडियो शूट भी कर सकते हैं, यहाँ पर प्री वेडिंग शूट कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम मिले तो यहाँ पर आके भी आप फ़ोटोग्राफ वगैरह ज़रूर क्लिक करवाएं और यहाँ आके आप अपने बच्चों को भी बताएं कि कैसे काला ताजमहल भी होता अगर शाहजहाँ बनाता और अगर औरंगज़ेब बनाने देता तो। तो यहाँ कुछ फ़ोटोग्राफ्स मैंने क्लिक करी हैं, बहुत ही खूबसूरती मैंने अ, से क्लिक करी थी। सूरज की किरणें पड़ रही थी ताजमहल के ऊपर। I don't know वो आ पाया नहीं आ पाया जो मैं चाह रही थी। कुछ हम लोगों ने भी फ़ोटोग्राफ्स वगैरह क्लिक करी और यहाँ मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि जो उनकी मम्मी का सपना था, मेरी फ्रेंड की सास का ड्रीम था कि अपनी पोती के साथ गले लगाकर फ़ोटो क्लिक करनी थी ताजमहल के सामने, क्योंकि ताजमहल में बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, होश-पोश बहुत होता है। तो यहाँ हम लोगों को एकदम सुकून मिला, बहुत रिलैक्सफुल हम लोगों ने फ़ोटो क्लिक करी, अपनी फ़ोटोग्राफ जो है वो क्लिक करी। तो अब, अब मैं चलती हूँ उस जगह पर जहाँ हम लोगों ने अपनी फ़ोटोग्राफ क्लिक करी है।
काला ताजमहल, वाइट ताजमहल।
तो यहाँ मेरे हस्बैंड कुछ मस्ती के मूड में थे, तो वो इस तरीके से बोलते हैं, आप लोग प्लीज़ माइंड मत करिएगा। तो यहाँ अब हमारी फ़ोटोग्राफ जो है वो स्टार्ट हो गई है। तो हम लोगों ने बहुत सारी मस्ती करी, बहुत सारी मेमोरीज़ मैं लेकर आई हूँ। फ़ोटोग्राफ वगैरह हम लोगों ने क्लिक करी। यहाँ जो मेरे हस्बैंड खड़े ना, यहाँ मत खड़े होना भाई, वो तो सीटी बजाने लगे थे और फटाफट से हम लोगों ने फिर फ़ोटो क्लिक कर ली एक सेकंड के अंदर। तो यहाँ से आप व्यू देख रहे हैं कि, अ, लग ही नहीं रहा कि हम लोग ताजमहल के अंदर हैं या ताजमहल के बैक साइड वाले गेट पर हैं। तो यहाँ पर ना इस, इस तरह पार करके ये न-, यमुना नदी है बैक साइड पे। तो यहाँ से मैंने इनको उतार दिया था कि सीटी बज रही है, चलो चलो फटाफट उतरो। तो यहाँ कुछ फ़ोटोग्राफ्स, कुछ मेमोरीज आप लेकर आए। यहाँ मेरी फैमिली जो है, मेरी फ्रेंड की जो फैमिली, उन्होंने फ़ोटो क्लिक कराई। मिशिका की फर्स्ट ट्रिप थी ताजमहल में, तो इसीलिए उनकी मम्मी का जो है, उसकी सास का ड्रीम था कि ताजमहल के सामने फ़ोटोग्राफ जो फ़ोटोग्राफ जो वो क्लिक करे, तो इसीलिए हम लोग गए थे। यहाँ कुछ मस्ती करी, मैं रैंडमली फ़ोटोग्राफ वगैरह क्लिक कर दी, मुझे पता ही नहीं था क्या हो रहा है। तो यहाँ बहुत सारी मस्ती हम लोगों ने करी है garden में जाके, फ्री होकर एकदम, कुछ होश पोश वोश पोश कुछ नहीं था। बहुत मज़ा आया, आप लोगों को भी मज़ा आएगा। तो फ़ोटोग्राफी तो होती रहेगी और बहुत सारी भी हुई। तो यहाँ एक खूबसूरत सा मंज़र मैं छोड़ के जा रही हूँ मेहताब garden का। पहली बार मैं यहाँ आई थी, I don't know आप लोग आए हैं या नहीं आए, आपको पता है या नहीं पता है। तो यहाँ पर आएँ, व्यू एंजॉय करें और फ़ोटोग्राफरी जो है वो करें, फ़ोटोग्राफ खींचें, अपनी मेमोरी जो है सेव करें यहाँ पर आकर, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं हम लोग मिस कर जाते हैं। तो अगर आप ताजमहल आ रहे हैं, आगरा आ रहे हैं ताजमहल देखने, तो यहाँ पे भी ज़रूर आएँ।
यहाँ का भी व्यू काफ़ी अच्छा है। हाँ, बट अपना कैमरा जो है, महंगा कैमरा है या लैपटॉप, वो गाड़ी में ही छोड़ कर आएँ। यहाँ पर आप ना ही इन लोगों के ऊपर ट्रस्ट करें, क्योंकि उन लोगों ने भी गारंटी नहीं दी थी कि हम आपका जो लैपटॉप है सेफ़ है या नहीं है।
तो गाइस हम लोग यहाँ से निकल गए हैं Mehtab bagh से। अब हम जा रहे हैं नोएडा के लिए, निकलने वाले हैं। बस खाली थोड़ा सा हम रुके हुए हैं, इनका गला ख़राब है तो दवाई वगैरह ले रहे हैं हम लोग। उसके बाद में अब हम मैं आपको अपडेट करूँगी नोएडा जाकर, और फिर जल्दी जल्दी मैं डालती हूँ वीडियो अपडेट, है ना, वीडियो डालते हैं हम लोग, एडिट करते हैं हम लोग, है ना।
तो यहाँ रास्ते में जो फूड कोर्ट पे हम लोग रुके थे, तो मैं और मिशिका तो भाई जम के वहीं पर ही सो गए थे, क्योंकि हम दोनों को ही सबसे ज़्यादा थकावट हुई थी। तो यहाँ मैंने शाम को रास्ते में जाते टाइम मैंने सूरज डूबते हुए सूरज की कुछ खूबसूरत सी फ़ोटोग्राफ मैंने ली है, जो आप लोगों को शेयर कर रही हूँ। प्लीज़ मुझे बताना आपको कैसी लगी।
तो यहाँ से अब हमारा सफ़र होता है ख़त्म, हम जाते हैं घर। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर। और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। बाय।